हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी। देखिए आज के इस वीडियो में हम समझने वाले हैं ट्वेल्थ क्लास हिस्ट्री का जो हमारा चैप्टर नंबर टेन है, जिसका नाम है upniveshvad aur Dehat. इस चैप्टर के हम most important long question answer देखने वाले हैं और बहुत अच्छे नोट्स के साथ आपको मैं चीज़ें समझाने वाला हूं। अब देखिए नीचे क्या लिखा है कि हंड्रेड परसेंट गारंटी, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। इसका मतलब क्या है कि भैया सभी क्वेश्चन इसी में से आने वाले हैं। तो देखिए इसमें इसमें जितने भी क्वेश्चन ऐड किए गए हैं ना, वो आपके टेन ईयर मतलब पिछले दस साल में जितने भी क्वेश्चन आए हैं उन्हीं में से मैंने क्वेश्चन ऐड किए हैं और बहुत अच्छे नोट्स के साथ चीज़ें आपको समझाने वाला हूँ। अब देखिए मैंने आपको एक और वीडियो में पहले ही बताया था कि आपके एग्जाम में ना लगभग सिक्सटी से सेवेंटी परसेंट जो क्वेश्चन आते हैं ना, वो बहुत ही आसान कैटेगरी के होते हैं। मतलब ऐसे क्वेश्चन को ना हर एक स्टूडेंट कर सकता है जिनने नॉर्मल स्टडी करी है पूरे साल, आ, कुछ मतलब नॉर्मल स्टडी कर रखी है, तो वो भी ये साठ परसेंट से सत्तर परसेंट जो क्वेश्चन है उसको अटेम्प्ट कर सकते हैं। सत्तर मार्क्स लाने बहुत आसान होते हैं, इतने नंबर लगभग एवरेज स्टूडेंट के आ ही जाते हैं। इसके अलावा लगभग बीस परसेंट या तीस परसेंट क्वेश्चन ऐसे हम मान के चल सकते हैं जिसमें क्या होते हैं बच्चे, मतलब उन्हीं वही बच्चे कर सकते हैं जिन्होंने थोड़ा जम के स्टडी किया है, एनसीईआरटी बुक को रीड किया है, है ना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर को समझा है और थोड़ा सा अपना दिमाग भी लगा सकते हैं, अपना बुद्धि जो लगाते हैं वो स्टूडेंट कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ एक या दो क्वेश्चन ऐसे होते हैं हर सब्जेक्ट में, एक या दो क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें ज़्यादातर स्टूडेंट फंस जाते हैं, जो मतलब पूरे साल जम के स्टडी भी किए हैं, दो तीन बार एनसीईआरटी बुक को भी रीड कर रखा है, वो भी कई बार क्या होता है कि कुछ ऐसे क्वेश्चन में फंस जाते हैं। एक या दो क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो बिल्कुल न्यू क्वेश्चन होते हैं, नए क्वेश्चन बनाए जाते हैं। तो वहाँ पर क्या है कि बच्चे अपने लॉजिक से आंसर देते हैं, बच्चे अपना दिमाग लगा कर आंसर देते हैं, ठीक है। तो उन क्वेश्चन के बारे में हम कुछ कह नहीं सकते भाई कहाँ से आएगा, लेकिन फिर भी हम क्या करेंगे, एक ऐसी वीडियो जरूर मैं बनाऊंगा जिसमें जो भी चैप्टर से क्वेश्चन जो घुमा के पूछा जाता है, अलग तरीके से पूछा जाता है, तो ऐसे क्वेश्चन के ऊपर मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। इसमें ज़्यादातर क्वेश्चन क्या है जो प्रीवियस ईयर में जो भी अभी तक आए हैं एग्जाम में, वही सारे क्वेश्चन इसमें ऐड किए गए हैं और ज़्यादातर ये क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं, ठीक है। मैं बता रहा हूँ कि आप अगर ये क्वेश्चन करके जाएंगे आपके एग्जाम में इन्हीं में से क्वेश्चन आने वाले हैं, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा। इसीलिए मैंने यहाँ पे लिख दिया हंड्रेड परसेंट गारंटी, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे हम इस चैप्टर की बात कर लेते हैं। आप लोगों को चैप्टर को समझना भाई आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, है ना। चैप्टर के कॉन्सेप्ट को समझ रखा है तो यार इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर तो कहीं से भी कुछ भी आ जाए भैया, आप आसानी से आंसर दे सकते हो, ठीक है। तो चैप्टर की वीडियो को जरूर देखिए भाई। चैप्टर की जो वीडियो है ना, कुल मिला के मैंने आप लोगों को पांच पार्ट्स में प्रोवाइड कर रखा है, ठीक है। कितने पार्ट में मिलेगा आपको? पांच पार्ट। और एनिमेशन के थ्रू ये सारी चीज़ें आपको पता है, Roshan Sah Study Point की खासियत कि सारी चीज़ें हम एनिमेशन के थ्रू आपको समझा रहे हैं, सरल और स्पष्ट भाषा में समझाते हैं, ठीक है। तो यार चैनल से आप लोग जुड़े रहे, एग्जाम बहुत ज़्यादा नज़दीक है और मैं मेहनत कर रहा हूँ, एफर्ट्स आप लोगों के लिए लगा रहा हूँ। बस आप लोगों से भी मैं थोड़ा सा उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी अपने तरफ से एफर्ट्स लगाएं, चीज़ों को करें, ठीक है। चलिए आगे हम क्वेश्चन को देखना स्टार्ट करते हैं। हमारे जो भी मेन क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, उसको हम देखना स्टार्ट करते हैं।
तो प्यारे बच्चों, पहला क्वेश्चन दिया गया है हमारा इस्तिमरारी बंदोबस्त के बारे में, ठीक है। इस्तिमरारी बंदोबस्त की विशेषता हमारे को बतानी है, पहला क्वेश्चन है। इस्तिमरारी बंदोबस्त को हम स्थायी बंदोबस्त के नाम से भी जानते हैं। ये टैक्स एकत्रित करने की, यानी कि भू राजस्व एकत्रित करने की एक व्यवस्था थी जो कि बंगाल में लागू की गई थी। इसी को दूसरे तरीके से ही पूछ सकते हैं कि भैया इस्तिमरारी बंदोबस्त जो है बंगाल से बाहर विरले ही लागू किए गए, कथन का परिचय करें। मतलब विरले का मतलब होता है बहुत कम। इस्तिमरारी बंदोबस्त को ना बंगाल से बाहर बहुत कम लागू किया गया, इस कथन के बारे में आपको बताना है। तो वैसे दूसरा जो क्वेश्चन है इसका आंसर जो हम मैं नीचे बताने वाला हूँ सेम होगा, लेकिन इसमें कुछ और चीज़ें भी हम ऐड करेंगे, वो भी मैं आपको बताने वाला हूँ। विरले का मतलब आप समझ गए कि भाई इस्तिमरारी बंदोबस्त को ना बंगाल से बाहर बहुत ही कम लागू किया गया, इसके पीछे के कारण आपको बताने हैं। तो पहले तो भाई इस्तिमरारी बंदोबस्त की विशेषता आपको इसमें बतानी होगी और उसके बाद कुछ पॉइंट्स आपको अलग से इसमें ऐड करने हैं। तो ऊपर वाला तो भाई सिंपल क्वेश्चन है कि भाई इस्तिमरारी बंदोबस्त की विशेषता आपको इसमें बता देनी है। तो देखिए इस्तिमरारी बंदोबस्त की प्रमुख विशेषता की हम बात करें, देखिए और टैक्स एकत्रित करने की एक व्यवस्था थी जो कि सबसे पहले कहाँ लागू की गई थी, बंगाल में। कब लागू की गई थी ये भी हम बताएंगे। तो भाई सत्रह सौ तिरानवे में लागू की गई थी। किसके द्वारा लागू की गई थी, चार्ल्स कार्नवालिस के द्वारा इस व्यवस्था को लागू की गई थी। अब देखिए इस्तिमरारी बंदोबस्त के अंतर्गत क्या था कि भाई राजस्व की जो रकम थी वो निश्चित कर दी गई थी, यानी कि जितने भी जमींदार होते थे ये व्यवस्था जमींदारों के साथ तय की गई थी और इसमें ना राजस्व की रकम निश्चित कर दी गई थी। यानी कि एक सीजन मान लो एक सीजन है तो एक सीजन में अगर एक लाख रुपए अगर निश्चित की गई है, ठीक है, तो हर जमींदार को क्या करना होगा, ये निश्चित रकम निश्चित तिथि को जो भी निश्चित एक डेट दिया जाएगा उस डेट तक उनको अदा करना होगा और एक लाख ही होगा ये रकम, ना इसको बढ़ाया जा सकता था ना इसको घटाया जा सकता था, ये हमेशा के लिए एक लाख ही रहेगा और ये रकम हम मतलब जमींदारों को तय करना मतलब अदा करना होगा, ठीक है। तो इस्तिमरारी बंदोबस्त में क्या होता था भाई, राजस्व की रकम निश्चित कर दी गई थी जो कि हर जमींदार को देना होता था। इसके अलावा जमींदारों को कितनी गांव दिए गए भाई, जमींदारों को लगभग चार सौ से पाँच सौ गांव प्रदान किए गए। इन सभी गांवों को मिला के क्या बन गया, राजस्व संपदा बन गया। मतलब एक ऐसी संपदा जहां से जमींदार क्या करेंगे, भू राजस्व एकत्रित करेंगे, है ना। उस उसके बाद जमींदार क्या करते थे, यह तय करते थे कि वो किस गांव से कितनी राशि लेंगे, कितनी राशि इकट्ठा करेंगे कि वो आगे ईस्ट इंडिया कंपनी को राजस्व पे कर सकते हैं। तो हर एक गाँव से अपना जो भी रकम उसको लेना होता था वो लेता था और उसके बाद आगे वो क्या करता था, ईस्ट इंडिया कंपनी को राजस्व की रकम अदा करता था। अगर जमींदार निश्चित तिथि को, है ना, सही समय पे अगर राजस्व अदा नहीं कर पाते थे जमींदार, तो उनकी ज़मीन को क्या कर दिया जाता था, नीलाम कर दिया जाता था, है ना। दूस, किसी और दूसरे जमींदार को ईस्ट इंडिया कंपनी क्या करती थी, जम, जमींदार की ज़मीन को छीन के दे देती थी। तो इस तरीके से इस्तिमरारी बंदोबस्त काम करता था। अब देखिए ये दोनों क्वेश्चन जो है ना, दोनों क्वेश्चन में हमारे को यही आंसर बताना है। बस आपको दूसरे क्वेश्चन में कुछ और पॉइंट्स, नीचे वाला जो अगला क्वेश्चन मैं बताऊंगा उससे भी कुछ पॉइंट्स आप उसमें डाल सकते हैं, लेकिन अगर आप इतना भी लिख देंगे ना तो आपको नंबर मिल जाएगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, राजस्व राशि के भुगतान में जमींदार क्यों चूक करते थे? ठीक है, मतलब जब भू राजस्व की जो राशि है उसको अदा करने में जमींदार कई बार चूक जाते थे, उसको अदा नहीं कर पाते थे। उसके पीछे क्या रीज़न थे, क्या ऐसे कारण थे जिससे कि जमींदार राजस्व अदा नहीं कर पाते थे, वो पॉइंट आपको इसमें बताना है। अब देखिए अगला क्वेश्चन है कि राजस्व राशि की अदायगी में जमींदार की असफलता के क्या कारण थे। तो दोनों सेम क्वेश्चन है, क्वेश्चन आप देखिए तो दोनों ही सेम है और आंसर भी क्या होगा, सेम होगा, है ना। अब देखिए जमींदार जब इस्तिमरारी बंदोबस्त लागू किया गया तो इस्तिमरारी बंदोबस्त लागू करने के बाद अक्सर जमींदार राजस्व की रकम अदा नहीं कर पाते थे। अब भैया देखो अदा क्यों नहीं कर पाते थे, क्या कारण थे कि राजस्व की रकम नहीं दे पाते थे। तो सबसे पहला पॉइंट तो भाई राजस्व की मांग का ऊंचा होना, है ना। ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया, इस्तिमरारी बंदोबस्त के तहत हमेशा के लिए एक निश्चित रकम तय कर दी थी, हमेशा के लिए कि एक लाख अगर निश्चित रकम है ना तो हमेशा यही रहेगा, इसमें कोई बढ़ोतरी नहीं होगी। तो इसलिए ईस्ट इंडिया कंपनी ने सोचा कि आगे आने वाले समय में अगर जमींदारों की इनकम बढ़ती है, किसानों की इनकम बढ़ती है, उपज बढ़ रही है, तो उसमें ना वो हिस्सेदारी की मांग नहीं कर सकते। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने सोचा कि हम पहले ही क्या करेंगे, राजस्व की मांग को ऊंचा कर देंगे ताकि आगे आने वाले समय में ईस्ट इंडिया कंपनी को नुकसान ना उठाना पड़े। और इसी के तहत राजस्व की मांग को इतना ज़्यादा ऊंचा उठा दिया, इतना ज़्यादा ऊंचा कर दिया कि जमींदार राजस्व की रकम नहीं अदा कर पाते थे। उसके बाद दूसरा पॉइंट है उपज की कीमतों में कमी। अब देखो ये जो बंदोबस्त था ना, इस इस्तिमरारी बंदोबस्त, वो 1790 के दशक में लागू की गई थी। इस समय किसानों की उपज की कीमत बहुत कम थी और किसानों की उपज की कीमतों का कम होने का मतलब है कि किसान जमींदार को टैक्स नहीं दे पाएंगे, ठीक है। अब जब जमींदार को टैक्स भाई किसानों से खुद नहीं मिल पा रहा है, खुद जमींदार किसानों से टैक्स नहीं ले पा रहा है, तो आगे कंपनी को कैसे पे करेगा, खुद सोचिए आप। तो ये एक रीजन हो गया कि भाई उपज की कीमतें कम थी। तीसरा पॉइंट है राजस्व का असमान होना। इसमें आपको इस्तिमरारी सूर्यास्त विधि के बारे में बताना है, ठीक है। फसल अच्छी हो या खराब, ठीक समय पे भुगतान करना जरूरी था, नहीं कर पाओगे तो जमीन को नीलाम कर दिया जाएगा, ठीक है। एक सूर्यास्त विधि के बारे में इसका हेडिंग अगर आप सूर्यास्त विधि बनाएंगे, राजस्व का असमान होना, ये हेडिंग ना बना के अगर आप सूर्यास्त विधि हेडिंग बनाएंगे तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा। सूर्यास्त विधि एक ऐसा कानून था जिसके तहत निश्चित तिथि को सूर्य अस्त होने से पहले राजस्व की जो रकम है उसको भुगतान कर देना होता था। अगर आप एक जमींदार है और निश्चित तिथि को सूर्य अस्त होने से पहले राजस्व की रकम अदा नहीं कर पाएंगे, राजस्व की रकम नहीं दे पाएंगे, तो आपकी ज़मीन को क्या कर दिया जाएगा, नीलाम कर दिया जाएगा। यही सूर्यास्त विधि थी। तो भाई मान लो कि एक सेकेंड, दो सेकेंड, पाँच सेकेंड, आप पाँच मिनट, दस मिनट, थोड़ी देर भी आप लेट हो गए ना, एक सेकेंड भी लेट हो गए, आपकी ज़मीन को नीलाम कर देंगे। अंग्रेज इतने हरामी थे, ठीक है। तो ये हो गया एक पॉइंट। आगे है जमींदारों की शक्ति को सीमित करना। देखिए इस्तिमरारी बंदोबस्त लागू होते ही हमारे जमींदार जो थे हमारे भारत की, उन सभी के जमींदारों को, जमींदारों की जो शक्ति थी, जो पावर थी, वो छीन ली गई।
उनको पंगु बना दिया, अपंग बना दिया, उनके पास कोई पावर ही नहीं था, ठीक है। वो सिर्फ क्या करते थे, आ, अपनी राजस्व इकट्ठा करने की व्यवस्था कर सकते थे, है ना, अपनी जमींदारी का जो प्रबंध है, ज़मीन को बढ़ाने की शक्ति इनके पास थी ही, साथ ही साथ राजस्व एकत्रित करने तक ही इनकी शक्ति रह गई थी, ठीक है। ना इनके पास अपनी सैनिक सैनिक टुकड़ियाँ बची थी, ना किले बचे थे, ना ही इनकी कचहरियाँ थी इनके पास, सब कुछ हम अंग्रेजों ने इसे छीन लिया। तो जमींदार कमज़ोर हो गए थे, इस कारण सही से टैक्स नहीं जुटा पाते थे और आगे कंपनी को टैक्स नहीं दे पाते थे, ठीक है। आ रही है बात समझ में मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूँ? देखो मैं आपको पहले बता रहा हूँ भाई, आप कॉपी और पेन अपने साथ रखिए और चीज़ों को आप लिखते हुए चलेंगे, स्क्रीनशॉट ले ले आप, इसको लिखिए या फिर आप दोबारा से इसको प्ले करें, चीज़ों को लिखते हुए चले, कम से कम मेन मेन कीवर्ड तो लिखते चले ताकि आपको बाद में रिविजन करते समय आसानी से चीज़ें याद हो जाए, है ना। ये बात मैं आपको बताता रहता हूँ, ठीक है। लॉन्ग क्वेश्चन आंसर को याद करने का यही मेन ट्रिक है कि हम क्या करें, मेन मेन कीवर्ड को याद कर ले। जैसे कि यहाँ पे मेन कीवर्ड क्या है, राजस्व की मांग का ऊंचा होना। इससे हमें पता लग जाएगा कि भाई ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया, राजस्व की मांग को बहुत ऊंचा रखा, ठीक है। उपज की कीमतों में कमी, सूर्यास्त विधि, ऐसे अगर हमें मेन मेन हेडिंग पता होगा ना क्वेश्चन के, किस क्वेश्चन में क्या मेन मेन हेडिंग है, मेन मेन चीज़ें क्या है, तो हम आसानी से आंसर कर पाते हैं, ठीक है। तो कम से कम मेन मेन कीवर्ड आप लिखते हुए चले। आगे देखिए, अगला बात करते हैं हम, जमींदारों की सत्ता को सीमित करने के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी ने कौन से कदम उठाए। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है भैया, तीन नंबर में आ सकता है क्वेश्चन, ठीक है। तो जमींदारों की शक्ति को सीमित करने के लिए ईस्ट इंडिया कंपनी ने बहुत सारे कदम उठाए, जैसे कि उनके जो किले हैं उसको ध्वस्त कर दिया गया, उनकी सैनिक टुकड़ियों को भंग कर दिया गया, मतलब वो सेना अपने पास अपनी सैनिक टुकड़ियों को नहीं रख सकते थे। इसके अलावा सीमा शुल्क समाप्त कर दिया गया, ठीक है। इसका मतलब क्या है कि जो जमींदार थे, जमींदारों के इनकम का एक स्रोत ये था कि सीमा शुल्क लगाया करते थे, मतलब दूसरे प्रांत है या जो गांव है उससे अगर व्यापार होता था तो वो क्या करते थे, सीमा शुल्क लगाया करते थे। लेकिन अब सीमा शुल्क समाप्त कर दिया गया, यानी कि उनके इनकम का सोर्स भी क्या हो गया, कम हो गया। इसके अलावा जमींदारों की जो भी कचहरियाँ थी, कचहरी यानी कि उनके जो दफ्तर थे, उन दफ्तरों को अंग्रेज़ों द्वारा जो नियुक्त यानी कंपनी, ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा जो नियुक्त कलेक्टर है उसकी देखरेख में रख दिया गया। इसके अलावा जमींदारों से स्थानीय न्याय, क्योंकि जमींदारों के पास ना न्याय करने की शक्ति भी थी। कहने का मतलब क्या है कि गांव में जो न्याय व्यवस्था थी ना, उसमें जमींदार मुख्य भूमिका निभाते थे, लेकिन अब न्याय करने की व्यवस्था भी उनके पास नहीं थी, ठीक है। न्याय भी, न्याय की प्रक्रिया में भी अपना योगदान नहीं दे सकते थे। पुलिस की व्यवस्था, अपनी सुरक्षा के लिए वो पुलिस की व्यवस्था कर सकते थे, लेकिन ये भी शक्ति उनसे छीन ली गई। तो ये ऐसे स्रोत है जिससे कि जमींदारों को क्या कर दिया गया, कमज़ोर बना दिया गया, जमींदार की जो पावर थी वो कम हो गई, है ना। तो ये पॉइंट्स आप यहाँ पे बताएंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर चार दिया गया है कि गांव में जोतदारों की शक्ति जमींदारों की ताकत की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली होती थी, कारण सहित स्पष्ट कीजिए। जैसे कि यहाँ पे हम बंगाल की बात कर रहे हैं, बंगाल बंगाल में क्या हुआ, लगभग हम बात कर रहे हैं ये आठवीं उन्नीसवीं सदी की। तो आठवीं उन्नीसवीं सदी में क्या होता है, एक जोतदार नामक एक नए वर्ग का उदय होता है, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा ताकतवर होते हैं, मतलब जमींदारों से भी ज़्यादा ताकतवर बन के उभर के सामने आते हैं। तो इसी के बारे में हमें यहाँ पे समझाना है। एक और क्वेश्चन, इसी का दूसरा रूप, मतलब दूसरे तरीके से भी इस क्वेश्चन को पूछ सकते हैं कि ग्रामीण बंगाल में जोतदार एक ताकतवर हस्ती थी, कथन को स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो यहाँ पे हमें जोतदारों के बारे में बताना है। अब देखिए जोतदार है कौन, तो जोतदार जो है वो धनी किसानों के समूह को हम क्या बोलते हैं, जोतदार बोलते हैं। और इनके ज़मीन पे खेती कौन करते थे, बटाईदार। अब बटाईदार क्या करते थे, खुद का हल लेकर आ रहे हैं, खुद मेहनत कर रहे हैं, फसल उगा रहे हैं, और उपज का आधा आधा हिस्सा किसको दे जाते थे, जोतदारों को। तो इससे ये भाई बहुत ज़्यादा पावरफुल हो जाते थे, क्योंकि इनको बिना कुछ किए पैसे मिल जाता था, फसल वगैरह मिल जाती थी, उसको बेच के काफ़ी ज़्यादा मुनाफा ही कमा लेते थे। दूसरी तरफ अगर हम जोतदारों की बात करें तो भैया जोतदार रहते थे कहाँ, गाँव में। जोतदार कहाँ रहते थे, गाँव में, ठीक है। और ये जो हमारे जमींदार भाई साहब है वो कहाँ रहते थे, शहर में, है ना, शहरों में रहते थे। तो गांव में रहने का फ़ायदा जोतदारों को मिलता था। जोतदार गांव वासियों पर सीधा, ग्रामवासियों पर सीधा नियंत्रण बना के रखते थे, जो कि जमींदार कभी नहीं कर सकते थे, क्योंकि जमींदार हमेशा शहरों में निवास करते थे। दूसरी तरफ देखिए स्थानीय व्यापार और स्थानीय साहूकार के जो कारोबार थे, इस पर भी इन्होंने नियंत्रण जमा रखा था। किसने, जोतदारों ने। स्थानीय व्यापार यानी कि छोटे लेवल के जो भी व्यापार हुआ करते थे ना, उस पर इन्हीं का नियंत्रण था। और स्थानीय साहूकार यानी कि छोटे लेवल के जो भी लेन देन, मतलब पैसे उधार देने का जो काम है वो ये करते थे। साहूकार कौन होते हैं, जो पैसे उधार देते हैं लोगों को, किसानों को, है ना। तो ये दोनों ही कारोबार को अपने नियंत्रण में ले रखे थे। इसके अलावा जमींदार जब लगान को बढ़ाता था, क्योंकि जमींदार का जमींदार का ये अधिकार था कि वो लगान को बढ़ा सकता था, तो जब जमींदार लगान को बढ़ाते थे ना, तो जोतदार क्या करते थे, उनका विरोध करते थे, है ना, कि भाई तुमको हम लगान बढ़ाने नहीं देंगे। और बहुत सारे किसानों को क्या कर लेते थे, वो पक्ष में कर लिया करते थे। और फिर जमींदारों को, मतलब जो एक तरीके से जमींदारों को लगान देने में एक तरीके से देरी करवा देते थे, क्योंकि किसान जब जमींदारों को लगान नहीं देंगे तो जाहिर सी बात है क्या होगा। और जब जो मतलब जब जमींदार लगान को नहीं अदा कर पाते थे, ठीक है, लगान सही समय पर नहीं दे पाते थे, तो उनकी ज़मीन को नीलाम कर दिया जाता था। और नीलामी के दौरान क्या होता था, जोतदार ऊंची ऊंची बोली लगाते थे, ऊंची ऊंची बोली लगा के जोतदार ही क्या करते थे, जमींदार के ज़मीन को खरीद लेते थे। तो इस तरीके से वो और ज़्यादा अमीर हो जाते थे, ठीक है। तो ये चार पाँच पॉइंट आप यहाँ पे बता सकते हैं।
अब अगला क्वेश्चन समझते हैं। अगला क्वेश्चन है, जमींदारों ने अपनी संपदा को नीलामी से बचाने के लिए कौन कौन से कदम उठाए। देखिए, जब जमींदार के ज़मीन को जब नीलाम किया जाता था ना, तो नीलामी के समय वो क्या करते थे, कुछ हटकंडे अपना के अपने ज़मीन को नीलामी से बचा लेते थे। तो यहाँ पे चार हेडिंग दिया गया है, इन सभी हेडिंग को आपको क्या करना है, एक्सप्लेन जरूर करें आप एग्जाम में, ठीक है। तीन नंबर का क्वेश्चन आएगा तो तीन पॉइंट्स हम लिख सकते हैं, लेकिन उसको हमें डिफाइन भी जरूर करेंगे, तब जाके हमारे को नंबर मिलेगा। यहाँ पे सिर्फ हेडिंग है, मैं आपको समझा देता हूँ क्या है इसमें बताना आपको। देखिए, सबसे पहला पॉइंट है महिलाओं के नाम संपत्ति। भैया ईस्ट इंडिया कंपनी ने ना एक कानून बना रखा था कि जो भी संपत्ति महिलाओं के नाम पे होगा ना, उस पर वो अधिकार नहीं जता सकते हैं, उसको अपने नियंत्रण, अपने कब्जे में नहीं ले सकते हैं। तो इसका फ़ायदा जमींदारों ने उठाया, जम के उठाया। वो क्या करते थे, अपनी बहू, बेटी, माता के नाम पर संपत्ति करना स्टार्ट कर दिया। तो पहला पॉइंट भाई महिलाओं के नाम संपत्ति किया। दूसरा फर्जी बिक्री। फर्जी बिक्री में क्या होता था कि जब जमींदारों की ज़मीन को नीलाम किया जाता था तो उसी के एजेंट लोग, उसके जो नौकर चाकर होते थे, वो क्या करते थे, नीलामी के दौरान ऊंची ऊंची बोली लगा के क्या करते थे, उस ज़मीन को खरीद लेते थे, ठीक है। और जो बोली लगाई हुई रकम होती थी उसको अदा नहीं करते थे। तो जब रकम को अदा नहीं किया जाएगा तो उस स्थिति में क्या होगा, दोबारा से क्या किया जाएगा, उस ज़मीन को नीलाम किया जाता था। नीलामी के दौरान दोबारा से ही पुराने ज़मींदार के जो एजेंट होते थे, नौकर चाकर होते थे, वो जाके फिर से खरीदते थे और फिर से रकम को अदा नहीं करते थे। बार बार ये प्रक्रिया चलती रहती थी और आखिरकार ईस्ट इंडिया कंपनी के जो अधिकारी थे वो हार के पुराने ज़मींदार को ही ज़मीन सौंप देते थे। तो ये दो पॉइंट हो गया। तीसरा, लठियालों का प्रयोग। अब भैया लठियाल जो होते थे, लठियाल आपको पता है कि जमींदार जो होते थे अपने बॉडीगार्ड रखा करते थे, जिनको हम क्या बोलते हैं, जिनको हम बोलते हैं लठियाल। अब ये लठियाल अपने पास लाठी रखते थे, भाई लाठी लेके घूमते थे, बंदूक वगैरह तो उस समय होता नहीं था। तो भाई ल-, ये जो लठियाल है, पुराने जमींदार के लठियाल है, अगर कोई नया जमींदार ज़मीन को खरीद लेता था तो पुराने जमींदार के लठियाल मार मार के, मार मार के उनको अधमरा करके भगा देते थे, ठीक है। तो इस तरीके से पुराने जमींदार का ज़मीन पे नियंत्रण बना रहता था। उसके बाद है किसानों का जमींदारों से जुड़ाव। अब भाई बहुत सारे जो किसान थे वो पुराने जमींदार को अपना अन्नदाता मानते थे, अपना भगवान मान लिया करते थे। तो इस कारण कोई नया जमींदार जब ज़मीन पे आता था, ज़मीन को खरीद लेता था, तो पुराने जमींदार उसकी ज़मीन पे खेती करने से ही मना कर देते थे। जब खेती नहीं होगा तो नया जमींदार भाई टैक्स कहाँ से देगा, मुनाफा कैसे कमाएगा। तो इस सूरत में भी नया जमींदार पुराने जमींदार को ही ज़मीन सौंप देता था, ठीक है। उम्मीद करता हूँ ये चार पॉइंट इसमें जो भी बताया है समझ में आ गया होगा। वीडियो अगर आप लोगों ने देखा होगा बहुत अच्छे से वहाँ पे भी समझाया हुआ है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है भाई, पांचवी रिपोर्ट क्या थी तथा इसके लिखने के उद्देश्य भी बताना है। पांचवी रिपोर्ट के बारे में क्वेश्चन है भैया, इंपॉर्टेंट है ये काफ़ी ज़्यादा। पांचवी रिपोर्ट क्या था, देखिए ईस्ट इंडिया कंपनी ने जब से भारत में शासन किया था तब से उसके क्रियाकलाप पे नज़र रखी जाती थी। वो किस तरीके से भारत में शासन व्यवस्था चला रहा है उस पर बहुत ही ध्यान से नज़र रखी जाती थी। और इसी को लेकर पांचवी रिपोर्ट तैयार की गई थी। तो पांचवी रिपोर्ट की परिभाषा हम कैसे देंगे? हम बताएंगे कि पांचवी रिपोर्ट उन रिपोर्टों में से पांचवी थी जो कि ईस्ट इंडिया कंपनी के क्रियाकलाप और प्रशासन को लेकर तैयार की गई थी। यह ब्रिटेन के संसद में कब पेश की गई? 1813 में, ठीक है। और कितने पृष्ठों पे थी? 1002 पृष्ठों पे ये रिपोर्ट छपी थी, ठीक है। अब उद्देश्य क्या था इसको लिखने का? तो भाई देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी के क्रियाकलाप पर नजर रखने के लिए या जानकारी देने के लिए ये रिपोर्ट तैयार किया गया। दूसरा, भारत और चीन के व्यापार में ईस्ट इंडिया कंपनी के एकाधिकार को ख़त्म करना, मतलब कि भारत और चाइना के साथ जितना भी व्यापार होता था उस पर ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या मिला हुआ था? एकाधिकार मिला हुआ था। और इस एकाधिकार को ख़त्म करने के लिए भी पांचवी रिपोर्ट को लिखा गया था, ठीक है। उसके बाद है भारत तथा चीन के व्यापार में ब्रिटेन के व्यापारियों को हिस्सेदारी दिलाना, ठीक है। वही बात है, ऊपर वाली बात ही है, उसी को दोबारा से लिख दिया गया है। तो ये तीन पॉइंट आप अलग से भी बना सकते हैं, ठीक है। ये तीन पॉइंट लिख सकते हैं पांचवी रिपोर्ट को लिखने के उद्देश्य में। अब आगे हम बात करते हैं राजमहल के पहाड़िया लोगों के जीवन की विशेषता बतानी है, ठीक है। बंगाल में एक जगह है राजमहल का पहाड़ी पहाड़ी इलाका था, जिसको राजमहल की पहाड़ी इलाका बोलते हैं हम। वहाँ के जो लोग थे उनको हम पहाड़िया लोग बोलते हैं, उनके जीवन की विशेषता इसमें आपको बतानी है। इसके अलावा अथवा में एक और क्वेश्चन दे रखा है कि पहाड़िया लोगों का जीवन कैसा था, तो दोनों में ही सेम ही चीज़ें हमें बतानी है। चलिए आंसर देखना स्टार्ट करते हैं। छोटे छोटे पॉइंट दे रखे हैं। देखिए भैया, ये पहाड़िया लोग क्या करते थे? झूम खेती करते थे। झूम खेती का मतलब है घूमक, आ, मतलब स्थायी खेती नहीं होता था, घूम घूम के अलग अलग सीजन में अलग अलग जगह पे जाके खेती करते थे। अब देखिए खेती करने के लिए किसका इस्तेमाल करते थे भैया? तो खेती करने के लिए कुदाल का इस्तेमाल करते थे। साहूकारों से लेन देन नहीं करते थे, साहूकार जमींदारों से कोई लेन देन करना पसंद नहीं करते थे। अपने खाने के लिए महुए का फूल इकट्ठा कर लिया, बेचने के लिए रेशम, कोया, काट कोयला है, है ना, ये सब बना, इनको बनाने का काम करते थे, इनको इकट्ठा करने का काम किया करते थे। इसके अलावा इमली के पेड़ के नीचे झोपड़ी बनाकर रहते थे, ठीक है। आम के पेड़ के छाए में क्या करते थे? आराम किया करते थे। अगर कोई बाहरी व्यक्ति इनके क्षेत्र में आता था तो उसका क्या करते थे? विरोध करते थे, मतलब बाहरी व्यक्ति को तो आने ही नहीं देते थे अपने क्षेत्र में भैया ये, ठीक है। इसके अलावा देखो, इनके मुखिया लोग अपने समूह में एकता बना के रखते थे, मतलब इनका अपना खुद का मुखिया होता था जो क्या करते थे, इनके समुदाय में नियंत्रण बना के रखने की कोशिश करता था। इसके अलावा देखिए मैदानी इलाकों पर भाई हमला करते थे, मैदानी इलाकों में हमला कर दिया, उनके सामान को लूट लिया, ठीक है। तो ये हो गया एक पॉइंट आपका। तो ये सारे पॉइंट आप पहाड़ी लोगों के जीवन की विशेषता में बता सकते हैं। देखो यार, वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है, बोलते बोलते थक चुका हूँ, लेकिन अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, बस वीडियो को देख रहे हैं। तो यार आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि भाई आप रोशन भैया के मेहनत को सफल बनाएं, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें आप लोग, ठीक है। चलिए आगे अगले क्वेश्चन को हम देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है, अंग्रेजों ने पहाड़िया लोगों पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए कौन कौन सी नीति अपनाई? मतलब आपको पता है कि भाई पहाड़िया लोग जो थे ना, वो स्थायी खेती नहीं करते थे। अब स्थायी खेती नहीं करेंगे तो भाई टैक्स भी नहीं मिलेगा अंग्रेजों को, स्थायी खेती तो उनके लिए ज़रूरी था। तो उन्होंने क्या किया, पहाड़िया लोगों पर नियंत्रण रखने की कोशिश की और उसके लिए कुछ नीतियाँ भी बनाई। जैसे कि दो नीति है, उन्नीस सौ सत्रह सौ सत्तर के दशक की नीति और सत्रह सौ अस्सी के दशक की नीति। सत्रह सौ सत्तर के दशक की नीति में क्या था कि अंग्रेजों ने शिकार करना स्टार्ट कर दिया पहाड़ी लोगों का, मारना स्टार्ट कर दिया, उनका खात्मा करना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। लेकिन सत्रह सौ अस्सी के दशक के में क्या हुआ, नीति में परिवर्तन आया। और भागलपुर के कलेक्टर थे जिनका नाम था ऑगस्टस क्लीवलैंड, उन्होंने शांति का प्रस्ताव रखा था, यानी कि अब क्या करेंगे, शांति स्थापित करेंगे। और इसके तहत क्या किया गया, जो पहाड़िया लोगों के जो मुखिया थे ना, उनको क्या दिए गए, भत्ते दिए गए, मतलब मोटी रकम दी गई और उनको बोला गया कि वो क्या करे, अपने समुदाय के लोगों को हद में रखे, अनुशासन में रखे और उनको कहे कि वो स्थायी खेती करे, ठीक है। लेकिन बहुत सारे पहाड़ी मुखियाओं ने क्या किया, भत्ता लेने से मना कर दिया और जिन्होंने भत्ता लिया उनको क्या कहा गया, वेतन भोगी मुखिया, वेतन भोग, वेतन का भोग किया तुमने, वेतन ले लिया उनसे, घूसखोर हो तुम, भागो यहाँ से, भागो। तो उनको भगा दिया, समुदाय से निकाल दिया, निष्कासित कर दिया गया। तो ये दोनों ही नीति अंग्रेजों की असफल रही पहाड़ी लोगों पर नियंत्रण जमाने के लिए। अब अगला क्वेश्चन है भाई, अंग्रेजों के लिए स्थायी खेती क्यों जरूरी था? तो अंग्रेज लोग स्थायी खेती इसलिए करवाते थे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सके, कर वसूल सके। टैक्स तो तभी मिलेगा ना जब भाई स्थायी खेती होगा, उसका रिकॉर्ड रखा जाएगा, किस किसान ने कितनी खेती की है, है ना। अब घुमक्कड़ थे पहाड़ी लोग तो भाई स्थायी खेती करते नहीं थे, इसीलिए उनको नियंत्रण में लाना चाहते थे। अब यहाँ पे भाई स्थायी खेती की ज़रूरत इसलिए थी ताकि वो कर वसूल सकते थे, निर्यात के लिए फसल पैदा हो सकता था, है ना, जिसको वो क्या कर सकते थे, ब्रिटेन को निर्यात, ब्रिटेन में निर्यात करके और वहाँ से फिर तैयार माल में बदल के भारत जैसे बाजार में दोबारा से उसको बेच सकते थे। इसके अलावा एक सुव्यवस्थित समाज की स्थापना करने के लिए, क्योंकि सुव्यवस्थित यानी कि एक अच्छा समाज बनाना है तो लोगों का स्थायी रूप से रहना जरूरी था, यानी कि स्थायी खेती के माध्यम मदद से ही होगा, एक जगह पे ही किसान खेती करेंगे तभी हो, हो सकता है। तो सुव्यवस्थित समाज की स्थापना करने के लिए, के लिए भी स्थायी खेती जरूरी थी, ठीक है। अब बात करते हैं संथालों के जीवन की क्या विशेषता थी। संथाल आपको पता है राजमहल के पहाड़ी वाले इलाके में ही बसाए गए थे, बाद में बसाए गए, आगे हम बात करेंगे। 1832 के आसपास इनको बसाया गया था अंग्रेजों और जमींदारों के द्वारा, ठीक है। तो ये संथाल लोगों के जीवन की विशेषता क्या थी? देखिए संथाल लोग क्या करते थे, व्यावसायिक खेती करते थे, ऐसे फसल उगाते थे जिनका व्यापार हो सकता था, जैसे कि तंबाकू है, कपास है, है ना। इसलिए इनको क्या माने, माना जाता था, इनको सभ्य माना जाता था। और जो पहाड़िया लोग थे वो असभ्य थे, लेकिन संथाल लोग सभ्य थे। खेती के लिए हल का इस्तेमाल करते थे, पूरे गहराई से खेतों को जोता करते थे, जमीन को जोतते थे। अंग्रेजों तथा जमींदारों से लेन देन करने को हमेशा तैयार रहते थे, ठीक है। इसके अलावा वाणिज्यिक फसलें उगाते थे, मतलब वाणिज्यिक यानी कि व्यापारिक फसलें, ऊपर हम इसके बारे में बात कर चुके हैं। तो ये संथालों के जीवन की विशेषता हो गई।
अब हम बुकानंद की बात कर लेते हैं। बुकानंद कौन था? देखिए बुकानंद कौन थे, तो बुकानंद एक चिकित्सक था, है ना, और वो भारत आया था और भारत का में जो बंगाल चिकित्सा सेवा है उसमें उसने कार्य किया था। बंगाल चिकित्सा सेवा में कार्य किया सत्रह सौ चौरानवे से लेकर अठारह सौ पंद्रह तक, ठीक है। कुछ वर्ष के लिए वो भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड वेलेजली के शल्य चिकित्सक के रूप में भी क्या किया था, काम किया था। उसके बाद कलकत्ता में जो जहाँ पे वो रहता था, ठीक है, जहाँ अपने प्रवास के प्रवास यानी कि जहाँ पे वो रहता था, तो उसकी वहाँ पे एक उसने क्या किया था, एक चिड़ियाघर, कलकत्ता में एक चिड़ियाघर की स्थापना करवाई थी जिसको कलकत्ता अलीपुर चिड़ियाघर कहते हैं हम, ठीक है। और बंगाल सरकार के अनुरोध पर उसने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकार क्षेत्र में आने वाले भूमि का सर्वेक्षण किया था। जो भी ईस्ट इंडिया कंपनी के मतलब अधिकार क्षेत्र में जितनी भी ज़मीनें आती थी उसका सर्वेक्षण किया, उसके बारे में जानकारी जुटाया और वो डाटा आगे ईस्ट इंडिया कंपनी को उसने दिया था। तो ये बुकानंद के बारे में क्वेश्चन हो गया। अब अगला क्वेश्चन है कि भाई बुकानंद के विवरण को पढ़ते वक्त हमें क्या सावधानी बरतनी चाहिए। देखिए बुकानंद आपको पता है कि भाई ईस्ट इंडिया कंपनी का ही एक कर्मचारी था और उसको पूरी तरीके से आदेश दिया गया था कि वो क्या देखे, क्या लिखे, क्या खोजे, सारा कुछ ईस्ट इंडिया कंपनी की के द्वारा ही निर्देशित किया जाता था, है ना। और उसको ईस्ट इंडिया कंपनी के एक एजेंट के रूप में हम देख सकते हैं। तो इसलिए इसकी और जो भी इसने रिपोर्ट हमें दिए हैं, जो भी विवरण दिया है, उसको सावधानीपूर्वक हमें इसका अध्ययन करना चाहिए। और इसने मतलब कई बार क्या किया, डाटा में फेरबदल किया है और बहुत सारी चीज़ें वो गलत भी लिखा है, ठीक है। और विशेषकर अगर हम बात करें तो ये ये बताता है कि भाई किस तरीके से किसी ज़मीन को उपजा अधिक अधिक से अधिक उपजाऊ बनाया जा सकता था और कौन सी फसलें बोई जाती थी, पेड़ काटे जा सकते थे और कौन मतलब कौन सी फसल उगाई जा सकती थी, इसके बारे में उसका वर्णन विशेषकर रहा है। और विशेषकर ये जो वनवासी जो थे ना, उनकी जीवन शैली की आलोचना करता था ये, ठीक है। वनवासी जो थे, जंगली लोग थे, उनके जीवन की आलोचना करता था और जितने भी जंगल है उनको कृषि योग्य भूमि में बदलने का समर्थक था। मतलब कि जो भी जंगल है उसको काट के कोशिश करता था कि उनको कृषि योग्य भूमि में बदला जाए, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आप इस क्वेश्चन में बता सकते हैं। विशेषकर ऊपर के दो पॉइंट ही इसमें मेन है, तीसरा पॉइंट भी आप डाल सकते हैं, तीन और चार पॉइंट टोटल इसमें आपके हो जाएंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई। दामिन ई को बहुत सारे बच्चों को समझ में नहीं आते, दामिनी को है क्या। तो दामिन ई को का अर्थ बताइए तथा संथालों ने अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह क्यों किया। दो क्वेश्चन ऐड है इसमें। सबसे पहले दामिन ई को के बारे में बताना है, उसके बाद संथालों ने अंग्रेजों का जो विरोध किया था उसके बारे में भी, उसके पीछे के कारण भी आपको इसमें बताने हैं। देखिए दामिन ई को है क्या, तो दामिन ई को एक क्षेत्र है, ठीक है, एक जगह जगह है दामिनी को, पहले आप ये समझ लें। देखिए राजमहल के पहाड़ी क्षेत्र की अगर हम बात करें तो राजमहल के पहाड़ी क्षेत्र का जो पूरा इलाका था वो पहाड़िया लोगों का था, लेकिन बाद में क्या किया गया, इसी इलाके में ना संथालों को बसाया गया, क्योंकि संथाल खेती करते थे, तो नीचे वाले भूभाग को क्या किया गया, संथालों की भूमि घोषित कर दी गई और 1832 में इसका सीमा तय कर दिया गया, इस भू इस भूभाग का सीमा तय कर दिया गया और इसको संथालों की भूमि घोषित कर दी गई कि भाई यहाँ पे संथाल रहेंगे, खेती करेंगे, ठीक है, स्थायी खेती करेंगे। और इसी भूभाग को हमने क्या बोला, दामिन ई कोह बोला, ठीक है। देखिए आंसर में क्या लिखा है, दामिन ई को 1832 तक जमीन का एक काफ़ी बड़े इलाके को दामिन ई कोह के रूप में सीमांकित कर दिया गया। इसे संथालों की भूमि घोषित कर दिया गया। उन्हें इस इलाके के भीतर रहना था, हल चलाकर खेती करनी थी और स्थायी किसान बनना था, ठीक है। तो वही बात है, वही बातें बताई गई है। दामिनी को वो भूभाग था जो कि संथालों की भूमि घोषित की गई थी अंग्रेजों के द्वारा, कब, 1832 में। बस अब बात करते हैं भाई इन्होंने विद्रोह क्यों किया, अंग्रेजों के खिलाफ विद्रोह करने के पीछे क्या कारण थे। तो भाई संथालों को धीरे धीरे एहसास होने लग गया था कि जिस ज़मीन को साफ करके उन्होंने खेती शुरू की वो उनके हाथ से निकलता जा रहा था। जो ब्रिटिश सरकार है, जो अंग्रेजी सरकार है, वो क्या कर रही है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा कर लगा रही है, बहुत ज़्यादा टैक्स उनकी ज़मीन पर लगा रही है। साहूकार क्या कर रहे हैं, ऊंचे ब्याज दर लगा रहे हैं, बहुत ज़्यादा ऊंचा ब्याज दर लगा रहे हैं। जो भी पैसे उनसे उधार लेते थे उस पर बहुत ज़्यादा ब्याज लगाया जाता था, और अगर ब्याज नहीं दे पाते थे, कर्ज नहीं दे पाते थे, तो उनकी ज़मीन पे साहूकार लोग कब्जा कर लेते थे। इसके अलावा जमींदार लोग दामिन वाले इलाके पे क्या करते थे, अपने नियंत्रण का दावा करते थे। कहने का मतलब ये कि जो दामिन को, दामिन ई कोह वाला इलाका है वो उस पर जमींदार कहते थे कि भाई ये हमारी भूमि है, यहाँ से हम तुम्हें जब मर्जी तब भगा सकते हैं, ऐसा कुछ दावा किया जाता था। तो इन चार कारणों से संथालों ने अंग्रेज़ों के खिलाफ क्या कर दिया, विद्रोह कर दिया, ठीक है। अब हम बात करेंगे हल और कुदाल के बीच की लड़ाई। देखिए हल और कुदाल के बीच की जो लड़ाई हो लंबी चली। इस कथन को 18वीं सदी के दौरान राजमहल की पहाड़ियाँ पहाड़ियों में रहने वाले संथाल और पहाड़ी लोगों के संदर्भ में स्पष्ट कीजिए, ठीक है, सिद्ध करना है आपको एक तरीके से। तो कुदाल और हल की लड़ाई से हम क्या समझते हैं, देखिए बहुत अच्छा आंसर यहाँ पे दिया गया है, अब ध्यान से समझिए। हल और कुदाल की लड़ाई से अभिप्राय पहाड़िया और संथाल लोगों के बीच के संघर्ष से है। हल संथालों की शक्ति का प्रतीक था, मतलब हल जो है वो संथालों के जीवन का प्रतीक है। कुदाल जो है पहाड़िया लोगों के जीवन का प्रतीक है, है ना, क्योंकि वो क्या करते थे, पहाड़िया लोग कुदाल का इस्तेमाल खेती करने के लिए करते थे, झूम खेती करते थे। वे जंगलों को काटने के लिए हल का प्रयोग करने को तैयार नहीं थे, है ना, और उपद्रवी व्यवहार करते थे, मतलब उनका व्यवहार अच्छा नहीं था, ठीक है। किनका, पहाड़ी लोगों की बात कर रहे हैं। दूसरी तरफ अगर हम संथाल लोगों की बात करें तो आदर्श बासिंदे थे, मतलब बहुत अच्छे बासिंदे थे लोग थे, और जंगलों की सफाई करने की के लिए वो संकोच नहीं करते थे, जंगलों को काट देते थे, इसलिए अंग्रेजों के लिए आदर्श बासिंदे थे, अंग्रेजों के लिए, ठीक है। वे भूमि को हल के साथ पूरी ताकत से जोतते थे, मतलब कि संथाल लोग ज़मीन को पूरे पावर के साथ जोता करते थे और पहाड़िया लोग, मतलब पहाड़िया लोग जो थे वो बाहर से आने वाले लोगों के लिए, लोगों को संदेह की नज़र से देखा करते थे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं, आगे देखते हैं। जब सं, आपको पता है कि संथालों को अंग्रेजों ने क्या किया, राजमहल के पहाड़ी वाले भूभाग में बसाया। तो जब संथाल राजमहल की पहाड़ी में बसे तो पहाड़िया लोगों ने क्या किया, इसका विरोध किया, परंतु धीरे धीरे पहाड़ियों में भीतर की ओर उनको जाने के लिए विवश कर दिया गया और निचला जो भाग था उसमें संथालों ने क्या कर लिया, अधिकार कर लिया। ऊपर वाला जो भाग था वो बहुत ही चट्टानी था, बंजर वाला प्रदेश था, है ना, बंजर था वो पूरा, और वहाँ पे वर्षा भी नहीं होती थी, है ना, और खेती भी उपजाऊ ज़मीन नहीं थी वहाँ पे। तो इस कारण क्या था कि पहाड़िया लोग वहाँ पे मरने लगे, बहुत सारे पहाड़ी लोग वहाँ पे मर गए ऊपर जाके, ठीक है। लेकिन जो नीचे वाली जो ज़मीन थी, नीचे वाली ज़मीन जो है वो किसके लिए, नीचे वाला पूरा जो मैदानी, थोड़ा मैदानी इलाका था जहाँ पे खेती अच्छी होती थी, वो इलाका संथालों की भूमि घोषित कर दी गई और इसको हम दामिनी को के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो यही जो संघर्ष चला था, मतलब कुछ समय के लिए पहाड़ी लोगों ने विरोध तो किया संथालों का, लेकिन वो जीत नहीं पाया। संथालों की जीत हुई, पहाड़ी लोगों को मजबूरन चट्टानी इलाकों में जाना पड़ा, ठीक है, और वहाँ पे बहुत सारे पहाड़ी लोग मारे गए। तो ये जो संघर्ष हुआ था ये कुदाल और हल के बीच की लड़ाई के बारे में ये पॉइंट्स आप लिख सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये पॉइंट समझ में आ गया होगा। आगे हम बात करते हैं बम्बई दक्कन की बात करेंगे। देखिए क्वेश्चन क्या है कि बम्बई दक्कन में कौन सी राजस्व प्रणाली लागू की गई और इसकी विशेषता भी बतानी है। तो बम्बई दक्कन यानी कि आधुनिक समय की बात करें तो महाराष्ट्र का कुछ भूभाग है, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, ये सब दक्कन के इलाके में आ जाते हैं, है ना। और बम्बई दक्कन के इलाके में जो व्यवस्था लागू की गई उसके बारे में बताना है, उसकी विशेषता आपको बतानी है। अथवा में एक और क्वेश्चन है कि रैयतवाड़ी बंदोबस्त क्या है, रैयतों ने किस हिंसक रूप क्यों लिया, मतलब रैयत यानी कि किसान, किसानों ने हिंसक रूप क्यों लिया, ये आपको बताना है इस क्वेश्चन में। तो दोनों क्वेश्चन सेम है, बस पूछने का तरीका अलग है, ठीक है। दोनों में हमारे को सेम आंसर बताना है, हमें एक दोनों में ही रैयतवारी बंदोबस्त के बारे में बतानी है और किसानों ने मतलब उनके खिलाफ विद्रोह जो किया था, जो जमींदार होते थे, है ना, या जो साहूकार थे या जो अंग्रेज थे, ब्रिटिश सरकार के खिलाफ विद्रोह क्यों किया, वो पॉइंट आपको बताना है इसमें। तो देखिए सबसे पहले हम रैयतवारी बंदोबस्त की बात कर लेते हैं। देखिए बम्बई दक्कन में जो राजस्व प्रणाली लागू की गई थी उसको हम बोलते हैं रैयतवारी बंदोबस्त, जो कि बम्बई दक्कन में लागू की गई, है ना। इसके अंतर्गत क्या था कि राजस्व की जो राशि थी वो सीधा किसानों से तय की गई थी। जैसे कि हम इस्तिमरारी बंदोबस्त की बात करें तो उसमें जो राजस्व की जो रकम थी वो जमींदारों के साथ तय की गई थी, लेकिन यहाँ पे सीधा किसानों से ये बंदोबस्त बनाया गया था। संबंध जो बनाए गए वो सीधा किसानों से बनाए गए थे, ठीक है। आ रही बात समझ में।
अब देखिए, जितनी भी ज़मीनें होती थी किसानों के पास, ज़मीनों का अनुमान लगाया गया, उनकी औसत आय का अनुमान लगाया गया और उसके बाद क्या किया गया, एक अनुपात में कर का निर्धारण कर दिया गया। ठीक है, तो जानकारी जुटाने के बाद कर का निर्धारण किया गया था। हर तीस साल बाद क्या होता था, ज़मीन का फिर से सर्वेक्षण किया जाता था, हर तीस साल बाद। ठीक है, हर तीस साल में एक बार क्या होता था, ज़मीन का सर्वेक्षण होता था और उसके बाद राजस्व की रकम बढ़ा दी जाती थी, मांग जो है वो बढ़ाई जाती, बढ़ा दी जाती थी। तो इस कारण राजस्व की जो रकम थी वो स्थायी नहीं थी, वो बढ़ती रहती थी। ठीक है, अब देखते हैं रैयतों ने हिंसक रूप क्यों लिया। देखिए, रैयतवारी बंदोबस्त के तहत बहुत सारे ऐसे कारण थे जि, जिसकी वजह से अंग्रेजी सरकार के खिलाफ रैयत थे। ठीक है, पहला तो भाई भूमि कर इतना अधिक था कि उसे चुका पाना किसानों के लिए संभव नहीं था। ठीक है, और जिस इलाकों में ज़मीन घटिया किस्म की थी वहाँ तो और ज़्यादा गंभीर समस्या आती थी। जब वर्षा नहीं होता था, फसल खराब हो जाता था, है ना, उस समय भी उनको लगान चुकाना पड़ता था। तो उस समय लगान चुकाने में असमर्थ होते थे, लेकिन फिर भी उनको लगान देने के लिए मजबूर किया जाता था। तो इन सभी कारणों से रैयत क्या थे, ब्रिटिश सरकार के खिलाफ थे, उन्होंने हिंसक रूप लिया था। ठीक है, ये पॉइंट आप लोगों को समझ में आ, आ गया होगा, आसान है, ज़्यादा कठिन है नहीं। तो मैं आपको पहले बता चुका हूँ भाई, पेन और कॉपी अपने साथ रखे, चीज़ों को लिखते हुए चले आप, तभी आपको चीज़ें समझ में आएंगी। हिस्ट्री उतना आसान नहीं है जितना आसान आप लोग समझते हैं। आसान बनाने के लिए आपको मेहनत करना पड़ेगा और जम के मेहनत करना पड़ेगा। ठीक है, रोशन भैया कर रहे हैं, आप लोगों को भी एफर्ट्स लगाने ही पड़ेंगे बाबू, तभी जाके बात बनने वाली है, नहीं तो फिर रोते रहोगे तुम। ठीक है, अगला क्वेश्चन, हाँ सांस ले लो ज़रा, फिर आपको समझाता हूँ। अभी है दो तीन क्वेश्चन और इसमें अभी बताने हैं, तीन क्वेश्चन और है, चलिए कोई नहीं। देखिए अब हम बात करेंगे अमेरिका में, जो अमेरिका में गृह युद्ध हुआ था, अमेरिका अमेरिकी गृह युद्ध के दौरान भारत में आई कपास की तेजी के प्रभावों का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पे आमे देखिए यहाँ पे स्टोरी की तरह आप इसको समझ सकते हैं। यहाँ पे भी सेम चीज़ें लिखी हुई है, लेकिन मैं आपको एक स्टोरी की तरह चीज़ें समझा देता हूँ कि देखिए क्या होता है कि जैसे ब्रिटेन की हम बात करें तो ब्रिटेन ब्रिटेन जो है वो कपास जो मंगाता है, कपास वो कहाँ से मंगाता है? अमेरिका से ज़्यादातर कपास मंगाया करता था। ठीक है, लेकिन अमेरिका में क्या होता है, अठारह सौ इकसठ में गृह युद्ध हो जाता है। तो गृह युद्ध होने की वजह से अब कपास जो है अमेरिका से नहीं आ सकता था, तो इसीलिए क्या किया गया, अब कपास जो है वो भारत से मंगाया जाएगा। और भारत के किसानों किसानों को भाई अब ज़्यादा से ज़्यादा क्या मिलेगा, उनको ब्याज मिलेगा। मतलब कि जो व्यापारी थे उन्होंने क्या किया, साहूकारों को अग्रणी राशि दी। भाई उनको बोला साहूकारों को कि तुम किसानों को पैसे उधार दो, उनको बोलो कि वो कपास की खेती कर, करे, कपास की खेती करेंगे तो उनको भाई ब्याज में छूट दो। ठीक है, तो इस तरीके से क्या हुआ भाई, किसानों को बहुत ज़्यादा धनराशि दी गई। किस लिए धनराशि दी गई? ताकि वो क्या कर सके, कपास की खेती कर सके। ठीक है, अब देखिए, जब बाजार में तेजी आई थी, मतलब कपास की डिमांड जब बढ़ी तो ऋण आसानी से मिल जाता था और ऋणदाता उधार दी गई राशि की को वसूलने के प्रति अधिक आश्वस्त थे, मतलब उतना ज़्यादा गंभीरतापूर्वक उसको नहीं लेते थे। ठीक है, दक्कन के गांव के रैयतों का अचानक असीमित ऋण मिलने लगा था, मतलब बहुत ज़्यादा ऋण मिल रहा था उनको। उन्हें कपास उगाने के लिए प्रत्येक एकड़ के लिए सौ रुपये अग्रणी राशि दी जाती थी। उस समय के लिहाज से सौ रुपये बहुत ज़्यादा थे, तो इतनी राशि उनको आसानी से मिल जाती थी। और जो साहूकार थे भाई, ऋण देने के लिए क्या रहते थे, हमेशा तैयार रहा करते थे। ठीक है, अब देखिए आगे स्टोरी हम पढ़ते हैं। जब तक अमेरिका में कपास के संकट की स्थिति बनी रही तब तक बम्बई दक्कन में कपास का उत्पादन बढ़ता रहा। अठारह सौ बासठ तक स्थिति आ गई कि ब्रिटेन के कुल कपास के आयात का लगभग 90 परसेंट अकेले भारत से जाता था। भारत से वो क्या करते थे, आयात करते थे कपास, कितना, 90 परसेंट। उन्नीस सौ, अठारह सौ बासठ का डाटा है। परंतु तेजी के इस वर्ष में भी कपास उत्पादकों को समृद्धि प्राप्त नहीं हो सका। कुछ धनी किसानों को लाभ अवश्य हुआ, परंतु अधिकांश किसान ऋण के और अधिक ऋण के बोझ में और दबते चले गए। ठीक है, अब देखिए ये स्थिति ज़्यादा दिनों तक अच्छी रही नहीं। अठारह सौ पैंसठ में क्या होता है, ये जो गृह युद्ध अमेरिका में चल रहा था वो समाप्त हो गया है ना, और भारत में अब कपास की जो खेती थी वो भी कम हो गई, क्योंकि अब फिर से कपास का जो आयात था ब्रिटेन ने कहाँ से करना शुरू कर दिया, अमेरिका से। तो इस स्थिति में अब हमारे जो भारत के जो किसान हैं उनकी स्थिति और ज़्यादा दयनीय होने वाली थी, मतलब कि अब उनको कोई पैसे उधार नहीं मिलने वाला था। और जो उस समय जब तेज़ी आई थी बाज़ार में और उस समय जो पैसे उधार उनको मिले थे वो भी वापस उनको लौटाना था। ठीक है, तो ये इसमें स्टोरी बता रखी है। अब हम बात करते हैं अगला क्वेश्चन, उन परिस्थितियों को परख कीजिए जिन्होंने दक्कन के रैयतों को ऋणदाताओं के विरुद्ध विद्रोह करने के लिए प्रेरित किया। तो यहाँ पे आपको बताना है कि भाई ऐसे क्या कारण थे जिससे कि दक्कन के जो रैयत थे यानी कि किसान थे उन्होंने ऋणदाताओं के विरुद्ध विद्रोह किया। जो ऋणदाता होते हैं साहूकार यानी कि जो पैसे उधार दे दिया करते थे, तो उनके बारे में विद्रोह क्यों किया किसानों ने, उसके बारे में आपको पॉइंट्स बताने हैं। देखिए बहुत सारे ऐसे कारण थे, ये कारण नहीं है, बहुत से ऐसे कारण थे जिसकी वजह से हमारे भारत के जो किसान थे उन्होंने ऋणदाताओं के खिलाफ विद्रोह किया था, विद्रोह किया या उनके खिलाफ आवाज़ उठाया था। तो देखिए पहली बात तो यह है कि भाई जो भी ऋणदाता थे वो इतने ज़्यादा संवेदनहीन हो गए थे। किसानों को ऐसा लगता था कि ऋणदाता इतने ज़्यादा संवेदनहीन हो गए हैं कि उनके दशा पर बिल्कुल तरस नहीं खाते हैं। संवेद-, संवेदनहीन का मतलब है कि उनके अंदर बिल्कुल संवेदना नहीं है, वो सोच नहीं रहे किसानों के बारे में, किसानों की स्थिति के बारे में। अब देखिए जो ऋणदाता जो थे ना वो देहाती परंपरागत मानकों का उल्लंघन कर रहे थे, मतलब कि जो नियम बनाए गए थे ऋण वसूलने का, ऋण पे ब्याज लगाने का, उसका वो क्या करते थे, धज्जियां उड़ा रखा था उन्होंने। ठीक है, सौ रुपये मूलधन है, सौ रुपये उन्होंने लिया है पैसे उधार, और उस पर दो हज़ार तक का ब्याज लगाते थे।
बताओ, ठीक है। इसके अलावा बिना चुकाई गई ब्याज की राशि को नए बंध पत्रों में शामिल किए जाते थे। मतलब कि जो भी ब्याज उन्होंने नहीं चुकाया है उसको क्या करते थे, उसको भी वो क्या करते थे, बंध पत्र यानी कि जो भी ऋण पत्र होता था ना उसमें शामिल कर लेते थे, ठीक है। और उस राशि में मतलब एक तरीके से एक चक्रवर्ती ब्याज टाइप समझ सकते हैं, चक्रवर्ती ब्याज टाइप से क्या करते थे, ब्याज लगाया करते थे। जब ऋणदाता ऋण चुकाता था तो उस समय उनको कोई रसीद भी नहीं देते थे, मतलब पैसे उधार जो वापस लौटाए हैं ना उसके बदले कोई रसीद नहीं दिया है, ठीक है। ऋणदाता क्या करते थे, बंद पत्रों में जाली आंकड़े भर देते थे। जो भी ऋण पत्र होता था उस पर जाली डाटा भर दिया, जाली आंकड़े भर दिए। किसानों की फसल की जो कीमत है वो सही कीमत नहीं दिया, उनको कम कीमत में ही खरीद लिया, है ना, उनके संपत्ति पर ही अधिकार जमा लिया। तो ये सब कारण है जिससे कि किसानों ने विद्रोह किया, ठीक है। ये सब ऐसे कारण है जिसकी वजह से किसानों ने विद्रोह कर दिया ऋणदाताओं के खिलाफ, ठीक है। ये हो गया आपका। अगला क्वेश्चन देखते हैं परिसीमन कानून के बारे में। परिसीमन कानून क्या था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। परिसीमन कानून के बारे में अधिकांश स्टूडेंट को नहीं मालूम होता। देखिए, ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या किया, एक कानून बनाया ज़्यादा समय तक ब्याज की रकम को कम करने के लिए, क्योंकि ऋणदाता जबरदस्ती किसानों से बहुत ज़्यादा ब्याज लेते थे। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने एक कानून बनाया, परिसीमन कानून अठारह सौ उनसठ में। इस कानून के तहत जो भी ऋणदाता ने जो भी ऋण पत्र हस्ताक्षर किया है ना, वो तीन वर्ष के लिए मान्य रहने वाला था। मतलब कि जितने भी पैसे उधार लिए और जो भी उन्होंने हस्ताक्षर किया जिस ऋण पत्र पे, वो केवल तीन वर्ष के लिए मान्य रहेगा। कहने का मतलब ये कि उस पर जो ब्याज लगेगा ना, वो तीन वर्ष के लिए ही लग सकता है, उसके बाद नहीं लगा सकते, ठीक है। उसके बाद वो ऋण पत्र मान्य ही नहीं रहेगा। ऐसा कानून बनाया गया था, परिसीमन कानून। मतलब सीमा लगा दिया गया, एक सीमा तय कर दिया गया कि इसके बाद तुम ना उस पर ब्याज लगा ही नहीं सकते उस रकम पे, ऐसा अंग्रेजों ने कह दिया, ईस्ट इंडिया कंपनी ने कह दिया। लेकिन जो ऋणदाता थे उन्होंने घुमा फिराकर क्या किया, घुमा फिराकर इसको अपने पक्ष में कर लिया, है ना, घुमा फिराकर इस व्यवस्था को अपने पक्ष में कर लिया और हर तीन वर्ष बाद एक नया बंध पत्र यानी कि ऋण पत्र ऋणदाताओं से भरवा लेते थे। एक नया बॉन्ड मतलब बंध पत्र जिसको हम बोलते हैं, वो भरवाते थे। और इसमें क्या करते थे, जो नया ऋण पत्र जो उन्होंने हस्ताक्षर करवाया, जो बनाया है, उसमें पुराना जो पैसा था और ब्याज था उसको तो टोटल जोड़ा ही जोड़ा, मतलब जो भी पैसा था उसको जोड़ा, और उस पर जो ब्याज की जो रकम थी, जो भी ब्याज बना था उसको भी मूलधन में शामिल कर दिया। मतलब कि तुमने मान लो कि सौ रुपये मूलधन था जित पैसे उधार लिए गए थे, और इस पर दो हज़ार का टोटल ब्याज था, ठीक है। तो अब क्या होगा कि सौ रुपये प्लस में ये दो हज़ार, दोनों को प्लस कर दिया, इक्कीस सौ बना दिया, भाई इक्कीस सौ हो गया मूलधन, और अब इस पे ब्याज लगेगा तो ब्याज की रकम और बढ़ जाएगी भाई, ठीक है। तो घुमा फिरा के परिसीमन कानून को भी अपने पक्ष में कर लिया, और इस कारणवश परिसीमन कानून को भी एक तरीके से रैयतों के लिए हिंसा का या उनके शोषण करने का एक कारण माना जाता है। परिसीमन कानून की वजह से भी उनका क्या हुआ, बहुत ज़्यादा उनके साथ गलत व्यवहार हुआ और मतलब कहने का मतलब कि गलत व्यवहार कह रहा हूँ, उनका शोषण हुआ और ज़्यादा टैक्स उनको, टैक्स कह रहा हूँ कर उनसे, आ, मतलब कर भी नहीं बोलेंगे, मतलब ब्याज, ठीक है, और ज़्यादा ब्याज उस पर लगाया गया। तो कुल मिला के परिसीमन कानून को भी ऋणदाताओं ने अपने पक्ष में कर लिया था, ठीक है। तो देखिए यार, बोलते बोलते थक चुका हूँ, बोलने का बिल्कुल मन नहीं कर रहा है, लेकिन आप लोगों का जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर के थे ख़त्म करवा दिए, अब कुछ नहीं है इसमें। और ये सारे क्वेश्चन थे, लगभग पंद्रह से ऊपर ही होंगे, बीस के आसपास क्वेश्चन मैंने इसमें से करवाए हैं। और ज़्यादातर क्वेश्चन जो है इन्हीं में से आने वाले हैं भैया, इन्हीं में से आएंगे, इसके बाहर कुछ नहीं आएगा, ठीक है। लगभग सत्रह अठारह क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, तो काफ़ी है, इतने क्वेश्चन काफ़ी है, इन्हीं में से आने वाले हैं। तो आप लोग इन सभी क्वेश्चन को अच्छे से ज़रूर कर ले और मिलते हैं फिर आप लोगों से अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, अपना ख्याल रखिए।